कश्मीर के पुलवामा जिले में आतंकियों ने अपनी कायरता का एक और परिचय देते हुए ईद की छुट्टी में घर जा रहे भारतीय सेना के एक जवान का अपहरण कर हत्या कर दी। उसका शव गुस्सू से बरामद कर लिया गया है। JammuAndKashmir body of army man Aurangzeb, who was abducted by terrorists from Pulwama district, has been found at Gusoo, Pulwama. More details awaited. आपको बता दें कि पुंछ जिले का रहने वाले औरंगजेब भारतीय सेना की 44 राष्ट्रीय राइफल के साथ शादीमर्ग में तैनात था। ईद की छुट्टी लेकर वह वीरवार को अपने घर जाने वाले था। इसी बीच उनकी गाड़ी जैसे ही कलमपोरा पहुंची, 4 से 5 आतंकी उनके वाहन के सामने आ गए और बंदूक के दम पर उन्हें अपने साथ ले गए। ऐसा पहली बार नहीं है कि आतंकवादियों ने सेना के जवान का अपहरण किया हो। पिछले वर्ष दक्षिण कश्मीर के ही शोपियां से भारतीय सेना अधिकारी लेफ्टिनेंट उमर फैयाज का अपहरण किया गया था।